आज इस विराट महासंगम में मंचासीन सभी परम सम्माननीय संतगण और इधर मेरे बाईं ओर विराजे हुए सभी सम्मानित अतिथिगण, मेरे सामने विराजमान माताओं, बहनों, नौजवान साथियों, बुजुर्गों और प्यारे बच्चों, ये आज एक विराट brahmanmahasangam है और यहाँ उपस्थित लोग सब एक विस्तारित परिवार के समान हैं हमारे। मेरे से पूर्व वक्ताओं में अभी आदरणीय बी डी कल्ला साहब, जो हमारे राजस्थान सरकार के वरिष्ठ मंत्री हैं, वो आए थे और जो मेरे सामने जो नौजवान साथी जो मांग कर रहे हैं चौदह प्रतिशत आरक्षण की, उसके बारे में वो विस्तार से बता के गए हैं कि राजस्थान सरकार ने वो आप लोगों की जो मांग है, हम सब की मांग है, उसको केंद्र सरकार को प्रेषित किया। मैं आप सब लोगों की तरफ से एक बार मंच पर हमारे माननीय सांसद जयपुर के आदरणीय रामचरण वोरा साहब यहाँ विराजमान हैं, मैं आप सब लोगों की ओर से उनसे मांग करूंगा कि वो केंद्र सरकार से उस मांग को शीघ्र निस्तारित करवाने की कृपा करें। दूसरी बात, मैं चूंकि आमेर विधानसभा क्षेत्र से आपके प्रत्याशी रहा हूं और निश्चित रूप से वहां ब्राह्मणों के लिए एक बहुत ही पवित्र स्थल है, ग्राम पंचायत रूंडल में ऋषि जमदग्नि की तपोस्थली है वहां पे। तो हमने विप्र कल्याण बोर्ड के हमारे जो अध्यक्ष हैं उनसे और वहाँ की जो संस्था को चलाने वाले जो लोग वहाँ पे उस समिति के जो संरक्षक और अध्यक्षगण हैं उन सब से मिलकर और आदरणीय सुरेश मिश्रा जी के संरक्षण में हमने प्रयास किया है, सरकार को प्रस्ताव भेजा है कि रूंडल में परशुराम पीठ की स्थापना की जाए। तो निश्चित रूप से वो आपके हमारे सबके लिए एक प्रमुख प्रमुख आगे आने वाले भविष्य में एक तीर्थ स्थल बनेगा। मेरे को एक समय की बाध्यता दी गई, लेकिन बस मैं आप सब लोगों से यहाँ से एक ही संकल्प लेके जाना चाहूँगा कि जो आज आप सब लोग हम यहाँ एकत्रित हुए हैं और जो सर्व ब्राह्मण महासभा की ओर से आयोजित इस विराट ब्राह्मण महासभा में जो प्रस्ताव लिए जाएंगे, जो संकल्प पारित किए जाएंगे, हम आपके साथ उसमें पूरी तरह साथ हैं और उनको सरकार से, राजस्थान सरकार से भी मनवाने का प्रयास करेंगे और केंद्र सरकार से भी जो भी हमारी यथाउचित जो हमारा प्रयास रहेगा वो भी हम करने का प्रयास करेंगे। आप सब लोगों ने इस मंच पर जो हमारा स्वागत सत्कार किया उसके लिए आप सब लोगों का हृदय से धन्यवाद। आप सब लोगों से एक ही निवेदन है कि जो सर्व ब्राह्मण महासभा का उद्देश्य है, आप सब लोग संगठित होकर राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से जागृत रहें और समय-समय पे अपने अधिकारों का उपयोग करें। एक निवेदन और भी, क्योंकि हम बहुत गर्व का, गर्व का विषय है कि हम लोग ब्राह्मण कुल में जन्मे हैं और हमारे ऊपर ये दायित्व भी है कि हम सभी समाजों को साथ लेकर भी चलें। सभी समाज हमारी ओर देखते हैं और ब्राह्मण समाज सदैव उनका भी ध्यान रखता है। आप सब लोगों से यही निवेदन है कि हम सब लोग मिलजुल कर आगे बढ़ें और सभी को साथ लेकर आगे बढ़ें और अपने अधिकारों की रक्षा करें और कर्तव्यों का पालन करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। एक बार पुनः जय जय परशुराम।